इंडिया के अंदर लॉंच हो चुका है OnePlus Nord CE25G गाइस आपने OnePlus Nord CE देखा हुआ OnePlus Nord 2 बे देखा हुआ कुछ वैसा ही डिजैन यहां पर आपको Nord CE25G के अंदर देखने को मिलता है काफी अच्छा मुबाइल है इसका प्राइस भी काफी अच्छा रखा गया है बट यहां पर इसके अंदर कुछ आपको प्रोब्लम्स देखने को मिलने वाले है इस वीड़ों के अंदर हम जाने वाले है OnePlus Nord CE25G की तीन प्रोब्लम्स के बारे में तो अगर आप इसको खरीदरी के बारे में सोच रहे हैं एक बार इन प्रोब्लम्स को यानि कि इसके प्रोब्लम्स को एक बार जरूर जान लीजेगा So, let's start गाईस आपने OnePlus Nord 2 देखा हुआ कुछ इस टाइप का आपको डिजाइन देखने को मिलता है ठीक वैसा ही डिजाइन आपको नोड CE25G के अंदर देखने को मिलता है अभी जो इसका मुबाइल लोन चुआ है OnePlus Nord C25G इसका प्राइस है 6GB रेम वेरिंट के साथ 24,000 रूपे का Nord C25G के प्रोस और कून्स को जाने से पहले सबसे पहले याँपर इसे कुछ स्पैसिफिकेशन के बारे में जानेते हैं याँपर आपको 6.43 इंस की तीन कैमरा का स्पोर्ट देखने को मिले वाला है जो कि यह 64 MP प्लस 8 MP प्लस 2 MP और फ्रंट में आपको 16 MP का कैमरा देखने को मिले वाला है 6GB रेम वाला वेरिंट आपको 24,000 रूपे का देखने को मिले वाला है इसके अरवाज याँपर आपको 3.5 mm का headphone jack देखने को मिलता है आज कल यह देखने को नहीं मिल रहा था बट यहाँपर आपको 3.5 mm का audio jack देखने को मिलेगा यह काफी अचीव बात है 2.5 mm प्लस यह वो है 5G bands यहाँपर जो पहले वाला Note C यह था उसके अंदर आपको 1-2 5G bands देखने को मिले थे बट यहाँपर आपको काफी जड़ा 5G के bands देखने को मिलते है यहाँपर आपको 5-8 5G के bands देखने को मिलेगे तो यहाँपर आपका 5G अच्छे से काम करने वाला है Note C 2 5G का जो 3rd Pro से वो है Fast Charging 65W की आपको Fast Charging देखने को मिलने वाली है तो यह आपके mobile को पूरे 30 minute के अंदर Full Charge कर देगी 0-100% यहाँपर आपको पूरा देखने को मिलेगा सिरफ 30 minute के अंदर OnePlus Note 2 के अंदर भी आपको 65W की Charging देखने को मिलती है उसका भी मैंने टेस्ट के आपको 30 minute के अंदर उसने पूरा Charge कर दिया था सोच यह थे Pros OnePlus Note C 2 5G के अभी जानते हैं इसके कौन्च के बारे में क्या आपको कमी देखने को मिले वाली है Note C 2 5G के अंदर Note C 2 5G का जो सबसे पहला कौन है वो है Speaker आपको सिंगल स्पिक्कर देखने को मिलता है आज कल काफी सारे के अंदर आपको dual szpikker देखने को मिलता है जिसी जो आपकी sound है वो काफी अच्छी हो जाती है बट यांपर आपको single speaker देखने को मिलेगा जो कि ठीक बात नहीं है इनको भी यहांपर dual speaker देना चीछ था बट यहांपर आपको सिरफ एक ही speaker देखने को मिलने वाला है Nord C25G का जो next cone है वो है इसका Android version यहांपर अभी भी आपको Android 11 ही देखने को मिलता है Android 12 का latest version यहांपर आपको देखने को नहीं मिलता है तो गाइस इनको देना चीछ था latest version बट यहांपर आपको Android 11 ही देखने को मिलता है यह इसकी कोई problem नहीं है बट यहांपर आपको कमी देखने को मिलती है Nord C25G का जो next cone है वो है IP rating यहांपर भी आपको IP rating देखने को नहीं मिलती है OnePlus की जो सस्ते वाले मुबाईल देखने को मिलते हैं यहांपर आपको काफी के अंदर IP rating देखने को नहीं मिलती है OnePlus Nord C25G के अंदर भी आपको IP rating देखने को नहीं मिलने वाली है तो गाइस यह थे OnePlus Nord C25G के pros and cons 4500 mh की बैटरी देखने को मिलती है बट यहाँ पर इनको 5000 mh की देनी चाहिए थी अगर आप जड़ा गेमिंग करते हो तो यहाँ पर आपको पता चलने वाला है बट यहाँ पर आप काफी ठीक मुबाइल देखने को मिलता है आप चाहिए तो इसको परचेस कर सकते हैं यहाँ लाइक कर देना शेर कर देना ठीक्स पूर वाचिंग